हलो फ्रेंट्स, वैलकम टू माई यूट्यूब चैनल टिप्सकुरू दोस्तो आज की वीडियो में मैं आप सभी स्टुडेंट्स के लिए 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 हूँ पांच नए नोटिफिकेशन्स फ्रेंट्स, आप मेंसे जो भी स्टुडेंट्स फरवरी 2021 टामेड एक्जामनेशन्स के लिए अपियर करने वाले हैं आप सभी स्टुडेंट्स के लिए ये नोटिफिकेशन्स जानना बहुत ही ज़रूरी है इसके अलावा जिन स्टुडेंट्स ने इगनु में नया नया एड्मिशन लिया है उन सभी स्टुडेंट्स के लिए भी आज की इसी वीडियो में खास जानकारी दी हुई है इसलिए दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किये लास तक देखिएगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी स्टूडेंट से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप अगर मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे सब्सक्राइब करके पास में नोटिफिकेशन बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले आप सब्सक्राइब आप सुछनद नोटिफिकेशन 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 लिए जिनोंने September-October में अपने time and examinations appear किये थे अगर आपके result अभी तक pending में है तो आप इने चेक कर सकते हैं आपके results को 28th January को latest update किया गया है आप में से जिन भी students ने revaluation results के लिए apply किया था आपके revaluation results को भी latest यहाँ पे update कर दिया गया साती दोस्तों आपके grade card को भी यहाँ पे latest 28th January को update कर दिया गया आप में से काफी ऐसे students हैं जिनके grade card को भी update कर दिया गया है तो आप अपना grade card एक बार जरूर चेक कर लिजेगा grade card के बाद में next notification है आपके उन सभी students के लिए जिनके BSC में practical examinations conduct किये जाएंगे मार्च के महिने में इगनू की तरफ से आपके practical examinations के लिए guidelines भी जारी कर दी गई यह वो सभी students हैं जो BSC program वाले थे old scheme वाले जो नए students हैं BSCG program वाले आपके लिए practical की date sheet अभी तक इगनू की तरफ से release नहीं की गई BSC program के practicals मार्च के महिने में 22 तारीक से 24 मार्च तक conduct किये जाएंगे आपके practicals के लिए यहाँ पे eligibility criteria दिया हुआ है आप इसको चेक कर लिजेगा साथी यहाँ पे आपके examinations के लिए बताया गया है कि आपके practical examinations return type के होंगे और आपके objective type के question paper दिये जाएंगे अगर आपका 4 credit का course है 4 credit course तो इसके लिए maximum marks होंगे 50 और इसके लिए आपको 20 questions के answers वहाँ पे टिक करने होंगे total questions दिये होंगे 25 इसी तरीके से अगर आपका 2 credit का course है तो इसके लिए maximum marks होंगे 25 आपको total 15 questions में से 10 questions के answers वहाँ पे टिक करने होंगे इसके बाद में यहाँ पे आपके examinations के बारे में पूरी जानकारी दिवी है और साथ ही आपकी date sheet भी दे दी गई आप में से जो भी students BSC प्रोग्राम वाले हैं आप सभी इस date sheet को check कर लिजिएगा और इसके accordingly आप अपनी preparation start कर सकते हैं next notification है उन सभी students के लिए जिनोंने July 2020 session में इगनू में नया admission करवाया है तो दोस्तों आप सभी students के index and meeting आपके particular regional centers की तरफ से conduct की जानी चाहिए और काफी regional centers की तरफ से index and meeting conduct करी भी जा चुकी है लेकिन अगर अभी तक conduct नहीं की गई तो आप ये PPT जो की illegal regional center की तरफ से upload किया गया है इसे check कर सकते हैं इस presentation में आपके admission से लेकर आपके convocation तक complete जानकारी दी हुई है next notification की तरफ बढ़ते हैं ये notification है चंडीगर regional center के students के लिए आप मिसे काफी essay students हैं लगबग 500 essay students हैं जिनके study center को चंडीगर regional center की तरफ से change कर दिया गया आपका study center बदल दिया गया है और आपकी list भी यहाँ पे चंडीगर regional center की तरफ से release कर दी गई दोस्तों आप इस list को download करके check कर सकते हैं यहाँ पे कुछ total 513-513 essay students हैं जिनके study center को बदल दिया गया so आप इस list में अपना नाम जरूर check कर लिजिएगा next notification है आपके सभी चोटी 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 problems के लिए आपने से काफी students चोटी चोटी जो problems face करते हैं उन सभी के लिए आप किसको contact करें so इससे related भी इगनू की तरफ से एक notification यहाँ पे जारी किया गया है आपके जो भी concerned issues होंगे जो भी concerned problems होंगी उन से related जो contact numbers या जो email IDs दी वी हैं आप उन पे contact करके और अपने problems के लिए solution इन से पता कर सकते हैं so दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही आशा करता हूँ आपको यह information पसंद आई होगी वीडियो को like कर दीजेगा like करने के साथ साथ आप इस वीडियो को अपने friends के साथ में facebook पे whatsapp groups में share कर दीजेगा आप अगर मेरे channel पे पहली बार आ रहे हैं तो channel को subscribe कर लिजे subscribe करके पा